Hello students, good morning everyone, how are you all. बेटा uh, बहुत से बच्चों के कुछ मेरे पास मैसेज और आपका मैं चैट बॉक्स भी पढ़ता हूँ कि सर आप लाइव क्लास नहीं ले पा रहे हो। ठीक है बेटा, कुछ इश्यूज चल रहे हैं जिसकी वजह से मैं लाइव क्लास नहीं ले पा रहा हूँ आपकी, बट मैं आपको साथ साथ रिकॉर्डेड क्लासेस भेज रहा हूँ, आप उसको देखो आप, ठीक है, आपको बहुत हेल्प मिलेगी। ठीक है जी। और लास्ट में मैंने एक लास्ट क्लास में जब आपकी हो रही थी BRS की, तो मैंने देखा था कि बहुत बच्चे कह रहे हैं BRS सर ईजी है, ठीक है, हमें आता है। बेटा ऐसा नहीं है, जब मैंने कॉन्सेप्ट्स आपको एक घंटे में बताए तो कॉन्सेप्ट्स को समझो, और मैं श्योरली कह रहा हूँ आपको कुछ ना कुछ न्यू लर्निंग उसके अंदर आपकी हुई होगी। ठीक है, तो आप ढंग से समझो, ऑनेस्टली बता रहा हूँ आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा। ठीक है, अगर कोई चैप्टर आपको ईजी लगता है तो उसको अच्छे से रिवाइज कर लो ना बेटा, <coughs> अच्छे से आप रिवाइज करो उसको, तो और उसको और अच्छा अपना मतलब hello students, good morning everyone. बेटा लास्ट क्लास में मैंने आपको BRS के कॉन्सेप्ट्स पूरे रिवाइज कराए थे, राइट। और लास्ट क्लास में मैंने uh, बहुत बच्चों ने मुझे बोला सर आप लाइव क्लास नहीं ले पा रहे हो, लाइव नहीं आ पा रहे हो। बेटा कुछ थोड़ी से इश्यूज चल रहे हैं, ठीक है, जिसकी वजह से मैं आपकी लाइव क्लास नहीं ले पा रहा हूँ। बट मेक श्योर, मतलब आप ध्यान रखो ये चीज़ कि मैं बहुत जल्दी आपकी लाइव क्लासेस के अंदर आऊँगा और आपको लाइव आपकी पूरी रिवीजन कराऊंगा। बट तब तक के लिए आपको जो मैं चैप्टर्स दे रहा हूँ ये बहुत सिंपल चैप्टर्स हैं, ठीक है, ये मैं आपको दे रहा हूँ, आप इसको रिवाइज करो अच्छे से। Point number one. Point number two, ठीक है, BRS मुझे पता है आपको बहुत सिंपल टॉपिक है, बट स्टिल लास्ट क्लास में जो मैंने आपको कॉन्सेप्ट्स बताए, मैं उम्मीद करता हूँ आपको थोड़े हेल्प करे होंगे वो कॉन्सेप्ट्स आपको और अंडरस्टैंडिंग बढ़ाने के लिए। ठीक है जी, आज की क्लास में हम BRS के क्या करेंगे, BRS के अपने MCQ प्रैक्टिस करेंगे। ठीक है, अब MCQ दो टाइप के होंगे बेटा आपके, एक थ्योरेटिकल बेस्ड MCQ और एक प्रैक्टिकल बेस्ड MCQ। अब जो थ्योरेटिकल बेस्ड MCQ है, आप समझना, जो थ्योरेटिकल बेस्ड MCQ है आपके, उसमें आपको पढ़ते ही आंसर पता होना चाहिए अपना, मतलब theoretical based MCQ maximum maximum आपका मतलब 30 सेकेंड्स, मैं बोलूंगा मैक्सिमम 45 सेकेंड्स के अंदर हो जाना चाहिए। ठीक है जी, और ये जो टाइम सेव करोगे आप थ्योरी वाले MCQ के अंदर, वो जो टाइम है आप इन्वेस्ट करोगे कहाँ पे, जो आपके न्यूमेरिकल या प्रैक्टिकल टाइप के MCQs हैं आपके, वहां पर आप क्या करोगे, उसमें टाइम इन्वेस्ट करोगे अपना। ठीक है जी, तो कोशिश करना जो थियोरेटिकल MCQs हैं उनको आप जल्दी से सॉल्व करो ताकि आपका टाइम जो है कहाँ पे लग जाए आपका प्रैक्टिकल वाले MCQs में। ठीक है जी, आइए जी हम आगे बढ़ते हैं जल्दी से। मैं आपको पाँच दस मिनट के अंदर आपको थोड़ी सी रिवीजन करा दूं मैं, ठीक है, <clears throat> फिर उसके बाद हम MCQ स्टार्ट करते हैं। ठीक है जी, पॉइंट नंबर वन, सबसे पहले लास्ट क्लास में जब BRS स्टार्ट करा हमने।
BRS स्टार्ट करा तो मैंने आपको सबसे पहले क्या मीनिंग समझाया, रिकॉन्सिलेशन का मीनिंग समझाया, ठीक है। रिकॉन्सिलेशन का क्या होता है, कंपैरिजन ऑफ टू रिकॉर्ड्स, ये कंपैरिजन ऑफ टू रिकॉर्ड्स। जैसे in case of bank reconciliation statement, ठीक है, हम कैश बुक और पासबुक को कंपेयर करते हैं, ठीक है जी। कैश बुक के अंदर अगर आपका डेबिट बैलेंस है, डेबिट मतलब पॉजिटिव बैलेंस, क्रेडिट का मतलब क्या हो गया आपका नेगेटिव बैलेंस। और पासबुक जिसको हम बैंक स्टेटमेंट भी कहते हैं, बैंक स्टेटमेंट में डेबिट का मतलब माइनस आपका और क्रेडिट का मतलब क्या हो गया प्लस। आई बात समझ आपको? तो रिकंसिलेशन इज व्हाट, जहां पर हम कंपेयर करते हैं दो रिकॉर्ड्स को, ठीक है, उन दोनों में अगर कोई डिफरेंस आ रहा है उस डिफरेंस को हम रिफ्लेक्ट करते हैं एक BRS से, that is called bank reconciliation statement से एक स्टेटमेंट बनाकर उसको हम रिफ्लेक्ट करेंगे। नेक्स्ट आ जाइए, types of reconciliation, types of reconciliation. हाँ जी बेटा, कौन कौन सी थी? कैश रिकंसिलेशन, ठीक है, stock reconciliation and bank reconciliation, ठीक है। तो तीन टाइप की रिकंसिलेशन है। ये दोनों रिकंसिलेशन हमारे सिलेबस में नहीं है, लास्ट क्लास में बच्चे ने पूछा था। हमारे सिलेबस में सिर्फ और सिर्फ क्या है हमारे बैंक रिकंसिलेशन, क्या है हमारे सिलेबस में बैंक रिकंसिलेशन, ठीक है सर। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम आगे बढ़े इसके अंदर रिकंसिलेशन के अंदर, इन्होंने क्या बोला आपको, अगर से फॉर एग्जांपल क्वेश्चन के अंदर हमारा स्टार्टिंग पॉइंट, स्टार्टिंग पॉइंट जो है balance as per cash book है, स्टार्टिंग पॉइंट क्या है हमारा balance as per cash book plus minus, ठीक है जी। अब balance as per cash book का मतलब positive balance, on the other hand अगर यहाँ पे वर्ड लिखा होता overdraft as per cash book तो मतलब क्या हो गया नेगेटिव बैलेंस, ठीक है जी। अब मैंने कुछ पॉइंट्स बताए थे, आपको याद होगा, कुछ पॉइंट्स मैंने समझाए थे, like number one, cheque issued but not presented. हमने चेक इशू कर दिया, कैश बुक से लेस कर दिया, पासबुक में लेस नहीं हुआ, तो हम क्या करेंगे, कैश बुक में वापस एड बैक कर देंगे। तो that is cheque issued but not presented, ठीक है सर। उसके बाद नेक्स्ट क्या था आपका, cheque deposit but not cleared, cheque deposit but not cleared, ठीक है। एक बात मुझे बताओ आप, मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं आपको, से फॉर एग्जांपल, ठीक है, आप समझना मेरी बात, ठीक है। Cheque issued and not presented, cheque issued but not presented and not enter in cash book. चलो भाई अब मुझे बताओ इसका क्या करेंगे हम। Cheque issued but not presented and not entered in cash book. आप मुझे बताओ क्या करेंगे, सोचो। हमने चेक इशू करा, वो प्रेजेंट नहीं हुआ, प्रेजेंट नहीं हुआ इसका मतलब क्या हुआ, पासबुक में उसकी एंट्री नहीं हुई, पासबुक से वो लेस नहीं हुआ, और बाय मिस्टेक, बाय मिस्टेक हमने कैश बुक में भी लेस नहीं करा, ना ही वो कैश बुक से लेस हुआ ना ही वो पासबुक से लेस हुआ। तो इसका मतलब ये जो एरर है, एरर बोल सकता हूं मैं, ये जो पॉइंट है इसमें ना ही कैश बुक में एंट्री हुई ना ही पासबुक में एंट्री। जब कोई भी ट्रांजेक्शन, ठीक है, दोनों में से किसी बुक्स में भी एंटर नहीं करता तो उसको हम BRS में कंसीडर नहीं करते। तो इस वाले सर्कमस्टांसेस के अंदर हम क्या करेंगे, इस ट्रांजैक्शन को BRS में रिकॉर्ड नहीं करेंगे। ये आपकी नॉलेज के लिए बात मैंने बताई थी, ठीक है जी। एमसीक्यू आपका आएगा ऐसा। उसके बाद बैंक इंटरेस्ट, बैंक इंटरेस्ट कहां पे एंटर होता है, पासबुक में। कहां पे एंटर होता है, पासबुक में। पासबुक में तो ऐड हो गया पर कैश बुक में ऐड नहीं हुआ, तो कैश बुक में भी ऐड करो, क्योंकि हम सारे चेंजेस किसके अंदर कर रहे हैं, कैश बुक के अंदर कर रहे हैं। ऐसे ही बैंक चार्जेस क्या करेंगे, इसको हम माइनस करेंगे। क्या करेंगे, इसको हम माइनस करेंगे। अपार्ट फ्रॉम that next क्या आता है आपका, कोई person directly amount directly deposit by customer, किसी कस्टमर ने डायरेक्टली अमाउंट डिपॉजिट कर दिया तो क्या होगा बेटा, that is passbook में ऐड हो गया पर कैश बुक में ऐड नहीं हुआ, तो कैश बुक में भी क्या करो, ऐड करो, ठीक है। उसके बाद insurance premium paid by customer, sorry bank, insurance premium paid by bank, आई बात समझ। तो इंश्योरेंस प्रीमियम जब बैंक पे करेगा तो पासबुक से बैलेंस लेस हो गया पर कैश बुक से लेस नहीं हुआ, तो कैश बुक से भी क्या करना पड़ेगा, लेस करना पड़ेगा। तो इस तरीके से हम करके क्या निकालेंगे अपना हम, that is balance या फिर ओवरड्राफ्ट या फिर ओवरड्राफ्ट एज पर पासबुक। और ये सारी ट्रीटमेंट्स, ये सारी ट्रीटमेंट्स रिवर्स हो जाएंगी जब हमारा स्टार्टिंग पॉइंट क्या होगा, that is balance या ओवरड्राफ्ट एज पर पासबुक। तो जो ऐड वाले आइटम है वो माइनस हो जाएंगे, जो माइनस वाले आइटम है वो क्या हो जाएंगे, ऐड हो जाएंगे, ठीक है। बाकी अब एमसीक्यू के अंदर जब मैं जाऊंगा तो आपको सारी बातें मैं डिस्कस कर। आइए जी हम अपने एमसीक्यू स्टार्ट करते हैं। आओ जल्दी से देखो आप एमसीक्यूज बड़े आपको इंपॉर्टेंट है एमसीक्यूज आपके। वहां पर आपको कभी-कभी लगता है कि आप सब कुछ ठीक करा है, बट जनरली आप जो ऑप्शन है ठीक से आप रीड नहीं करते हो तो कभी आप वहाँ पे गलती हो जाती है आपसे। अब आओ पॉइंट नंबर वन, मतलब क्वेश्चन नंबर वन बच्चे, question number one, the difference in the balance of both the cash book and the passbook can be because of, यानी डिफरेंसेस क्यों आते हैं बैलेंस के अंदर कैश बुक की और पासबुक की। Errors in recording the entries either in the cash book और इन पासबुक।
वो कह रहे हैं errors in recording the entries either in the cash book और इन दी पासबुक, या तो कैश बुक में गलती है या तो पासबुक में। Omission the same entry in the both, both cash book and passbook. आप समझो ये चीज, ये देखो कह रहा है omission of same entry both, मतलब दोनों बुक्स में ओमिशन है, पासबुक में भी और कैश बुक में। पॉसिबल है क्या? अगर पासबुक और कैश बुक दोनों में ओमिशन है तो इसका मतलब क्या हो गया, बैलेंस टैली कर जाएगा इनका, मतलब एक ट्रांजैक्शन ना ही कैश बुक में रिकॉर्ड है ना ही पासबुक में रिकॉर्ड है, तो उसकी वजह से डिफरेंस नहीं आता इसके अंदर, balance as per cash book and balance as per passbook. चलिए जी, debit balance of cash book is the credit balance of passbook. भाई ये तो एक इंफॉर्मेशन है, ये रीजंस ऑफ डिफरेंस थोड़ी है। ऑल ऑफ द अबव तो हो सकता नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, तो आंसर क्या बच गया, ये बच गया। आप समझना है, देखो ये भी ट्रिकी पॉइंट था आपका। Entry on the credit side of passbook, passbook में क्रेडिट साइड में एंट्री है मतलब deposit. Entry on the debit side of passbook मतलब क्या हो गया आपका, withdrawal. Businessman prepares the and the dash is prepared by the bank. भाई बिजनेसमैन क्या प्रिपेयर करेगा, कैश बुक। बैंक क्या प्रिपेयर करेगा, पासबुक। आंसर क्या हो गया हमारा, B. Favourable balance as per cash book means which of the following? Favourable balance मतलब positive balance. Positive balance as per cash book का मतलब क्या हो गया, debit balance in the cash book. ठीक है सर। अनफेवरेबल मतलब क्या होता है, overdraft. Unfavourable balance as per cash book means which of the following, that is आपका क्या हो जाएगा यहाँ पर, अनफेवरेबल ओवरड्राफ्ट गिवन है यहाँ। Favourable balance as per cash passbook, passbook का फेवरेबल बैलेंस मतलब पॉजिटिव बैलेंस, तो भाई क्या होता है, क्रेडिट बैलेंस। क्या होता है वो, क्रेडिट बैलेंस। अनफेवरेबल तो मतलब ओवरड्राफ्ट ही होता है बेटा, चेक करो। हाँ जी, ये आ गया overdraft. Unfavourable is what, negative balance. हाँ जी, आइए थोड़ा थोड़ा प्रैक्टिकल स्टार्ट हुआ है हमारा यहाँ पर। When the balance as per passbook is the starting point, balance as per passbook is the starting point. Direct payments by bank, direct payments by bank, अब स्टार्टिंग पॉइंट क्या है, बैलेंस एज पर पासबुक। ठीक है, this is my starting point. ठीक है, डायरेक्ट पेमेंट्स बाय बैंक, जब बैंक डायरेक्ट पेमेंट करेगा तो क्या करेगा बैंक, हमारे अकाउंट से बैलेंस लेस कर देगा। बैंक ने लेस कर दिया पर हमने लेस नहीं करा, टू बी नोटेड। पर स्टार्टिंग पॉइंट क्या है, पासबुक। तो अब यहाँ पे जो चेंजेस करेंगे हम पासबुक में करेंगे, कैश बुक में कोई चेंजेस नहीं कर सकते, तो इसलिए पासबुक में लेस हो गया, और क्योंकि कैश बुक से लेस नहीं हुआ तो वापस क्या करना पड़ेगा, एड बैक करना, डायरेक्ट पेमेंट क्या करना पड़ेगा, एड बैक, तो एडेड इन दी BRS। चलिए सर आओ जी टेंथ पॉइंट।
When balance as per passbook is the starting point, balance as per passbook is my starting point. Uncollected cheque मतलब क्या हो गया सर, पहले लिखो आप बैलेंस एज पर पासबुक, ठीक है। अनकलेक्टेड चेक मतलब चेक डिपॉजिट कर दिए हमने तो कैश बुक में ऐड हो गया, पर क्योंकि वो कलेक्ट नहीं हुए तो इसलिए पासबुक में ऐड नहीं हुआ। अब क्योंकि कैश बुक में ऐड हो चुका है तो पासबुक में भी ऐड होना चाहिए, भाई ऐड कर दो पासबुक में, ठीक है, that is called added in the BRS। चलिए जी नेक्स्ट आ जाओ। Dash is a statement which is prepared as on particular date to reconcile balance as per cash book and balance as per passbook by showing the all causes of difference between the two. भाई अब मैं इसको क्या बताऊं, आप भी बोलोगे सर ठीक है सर ये तो हमें पता ही है, फर्स्ट डे से पता ही वाला पॉइंट, तो अच्छी बात है दोस्त, ठीक है जी। Bank reconciliation statement is a statement prepare to reconcile cash balance as per cash book, no जी, कट, आगे पढ़ो ही मत। Bank balance as per cash book and bank balance as per passbook, right जी, बोथ तो हो सकता नहीं है ये, ठीक है जी, तो ये चीज हो गई आप। चलिए जी नेक्स्ट आ जाओ। A bank reconciliation statement is prepared by, prepared by creditor, no, debtor, no, bank, no, मैंने बताया था कस्टमर, और वो भी कौन सा जो क्या होता है आपका बिजनेसमैन होता है। Bank reconciliation statement can be prepared by partnership, yes, proprietorship, yes, companies, yes, all of the above answer हो। ठीक है जी, ठीक है जी, जल्दी जी आगे बढ़ जाइए आप, ठीक है। Which of the following is और are causes of difference of balance between cash book and passbook? Causes of difference, ठीक है, डिफरेंस कब आता है? जब एक ट्रांजैक्शन एक बुक में रिकॉर्ड है, एक बुक में रिकॉर्ड नहीं है। अगर ट्रांजैक्शन दोनों बुक्स में रिकॉर्ड है या दोनों बुक्स में रिकॉर्ड नहीं है तो डिफरेंस नहीं आता। ये रूल है, आपको समझना है। Cheque issued for payment and paid by bank, ये देखो दोनों में रिकॉर्ड हो गया तो रीजंस ऑफ डिफरेंस नहीं है ये। Cheque deposit for collection and collected, ये भी रीजंस ऑफ डिफरेंसेस नहीं है। Bank charges not entered in cash book, bank charges not entered in cash book, तो भाई ये क्या हो गया आपका, ये आपका हो गया reasons of differences. Which of the following are causes of differences, ठीक है, of balance between cash book and passbook, ठीक है जी। Which of the following is और are causes of differences between balance as per cash book and passbook. तो यहाँ पे इन्होंने क्या बोला आपको, ठीक है, यहाँ पे इन्होंने बोला इंटरेस्ट क्रेडिटेड और डेबिटेड बाय बैंक पर not entered in cash book, interest credited और debited by bank not entered in cash book. ठीक है जी। Direct collection on behalf of customer, ये भी एक रीजन है। Direct payment made by bank, ये तीनों क्या है रीजंस ऑफ डिफरेंसेस। जहां पे क्या हो रहा है, पासबुक में तो एंट्री हो गई पर कैश बुक में एंट्री नहीं हुई, तो आंसर क्या आ जाएगा, ऑल ऑफ द अबव। चलिए जी, आइए जी नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं। When balance as per passbook is the starting point, balance as per passbook, ये स्टार्टिंग पॉइंट और ये पॉजिटिव है। Cheque issued but not presented, cheque issued but not presented for payments are, ठीक है, तो मैंने आपको बताया था वैसे तो cheque issued but not presented add होता है कब, जब हम कैश बुक से पासबुक में जाते हैं, लर्न कर लो ये चीज। पर क्योंकि हम पासबुक से कैश बुक में जा रहे हैं तो चेक इशूड मतलब कैश बुक से लेस हो गया पर पासबुक से लेस नहीं हुआ। कहां से लेस नहीं हुआ, पासबुक से लेस नहीं हुआ, तो हम क्या करेंगे, पासबुक से भी इसको लेस कर देंगे। Cheque issued but not presented, क्या करेंगे, इसको माइनस करेंगे, दैट इज सब्ट्रैक्टेड। अब आओ next, when balance as per cash book is the starting point, balance as per cash book is the starting point, cheque deposited but dishonoured are, cheque deposited but dishonoured, ठीक है, आर क्या करेंगे इसका भाई, ठीक है, अब देखो balance as per cash book, balance as per cash book, ठीक है, चेक डिपॉजिटेड बट डिसऑनर्ड, तो मतलब क्या हो गया, कैश बुक में तो ऐड हो गया पर पासबुक में ऐड नहीं हुआ। अब क्योंकि पासबुक में ऐड नहीं हुआ तो क्या करेंगे, इसको माइनस, क्या balance as per passbook minus वाली साइड, ठीक है, तो क्या करेंगे इसको सब्ट्रैक्टेड, ठीक है जी। When balance as per cash book is the starting point, when balance as per passbook is the starting point, starting point क्या है हमारा, balance as per cash book. Bank charges are not recorded in cash book, यानी बैंक चार्जेस जो है वो कैश बुक में रिकॉर्ड नहीं है, आप समझना ये चीज, ठीक है। Balance as per cash book plus minus, ठीक है। अब इन्होंने क्या बोला है, bank charges not recorded in cash book, तो मतलब क्या हो गया, पासबुक से तो लेस हो गया पर कैश बुक से लेस नहीं हुआ, तो सर्कमस्टांसेस में हम क्या करेंगे, इसको माइनस कर।
ठीक है जी, तो ये चीज़ हो गई आपकी bank charges not recorded in the cash book. तो कैश बुक से भी क्या करेंगे इसको माइनस, क्या बैलेंस है। अब सुनो मेरी बात, अगर इसकी जगह वर्ड होता overdraft as per cash book, overdraft यहाँ आता तो माइनस और माइनस क्या होता है ऐड, तो आंसर होता है एडेड। आप ध्यान रखें आंसर क्या होता है एडेड। चलिए जी हम आगे बढ़ जाते हैं। अब ये प्रैक्टिकल क्वेश्चंस आ गए, न्यूमेरिकल टाइप के क्वेश्चंस आ गए। आइए जी, on thirty first December bank balance as per cash book, bank balance as per cash book कितना है 25450। ठीक है sir. A comparison of passbook and cash book revealed the following. Check deposited 500 and was not credited in the passbook. हमने चेक डिपॉजिट करा, ठीक है, बट वो पासबुक में अभी तक क्रेडिट नहीं। क्या करेंगे इसको माइनस करेंगे, क्योंकि, क्योंकि कैश बुक में तो ऐड हो गया पर पासबुक में ऐड नहीं हुआ। और स्टार्टिंग पॉइंट क्या है कैश बुक, तो चेंजेस किसके अंदर करेंगे कैश बुक। अब क्योंकि पासबुक में ऐड नहीं हुआ तो कैश बुक से भी हटा दो, तो माइनस कर दो। Cheque deposited but not cleared. Out of the cheque issued, 5000 के चेक इशूड करे, only 3750, only 3750 were presented for payment. कह रहे हैं जी हमने 5000 के चेक इशू करे, ठीक है, 5000 में से 5000 में से 3750 के चेक क्या हुए प्रेजेंट हुए, तो इसका मतलब 5000 में से 3750 से कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब प्रॉब्लम किससे आएगी 1250, क्योंकि ये वो चेक है जो हमने इशू तो कर दिए, इशू कर दिए मतलब कैश बुक से लेस कर दिया, पर पासबुक से लेस नहीं हुए अभी तक। अब क्योंकि पासबुक से लेस नहीं हुए, कहाँ से लेस नहीं हुए, पासबुक से लेस नहीं हुए, तो क्या करेंगे इनको हम वापस एड बैक कर देंगे। That is cheque issued but not presented, कितना 150, 5000 भी नहीं, 3750 भी नहीं, प्रॉब्लम किससे 1250 से, प्रॉब्लम किससे है बेटा 1250 से। आप समझो ये चीज, ठीक है, आप पहले तो लर्न कर लो अच्छे से। आप क्या, जब स्टार्टिंग पॉइंट क्या होगा कैश बुक का होगा, तो cheque deposit but not clear क्या होता है minus, cheque issued but not presented क्या होता है प्लस। अगर ये स्टार्टिंग पॉइंट हो जाएगा पासबुक वाला तो ये रिवर्स हो जाएंगे दोनों, ठीक है जी। अब यहाँ पे चेक करते हैं कितना आ गया, 255450 माइनस 500 प्लस आ गया आंसर 26200।
बेटा कोई भी अगर आपको डाउट है, अब आप डाउट्स अपने भेज सकते हो मुझे आप, ठीक है, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा उस पर, ठीक है जी। हाँ जी, अब नेक्स्ट पॉइंट आउट 21, ठीक है जी। 21 के अंदर इन्होंने क्या बोला, bank balance as per cash book 25450, ठीक है जी, bank balance as per cash book 25450। A comparison of passbook and cash book revealed the following, ठीक है जी। The bank had directly, the bank had directly collected dividend and interest. Bank ने डायरेक्टली क्या कलेक्ट करा, डिविडेंड, और क्या कलेक्ट करा, इंटरेस्ट। तो डिविडेंड कितने का था, 400 रुपये का, इंटरेस्ट कितने का था, 300 रुपये का। तो अब क्या हुआ, पासबुक में तो ऐड हो गया पर कैश बुक में ऐड नहीं हुआ। अब क्योंकि कैश बुक में ऐड नहीं हुआ, और कैश बुक जब हम स्टार्टिंग पॉइंट कैश बुक लेते हैं तो cash book is what, cash book is इंसान, और पासबुक कौन है, भगवान। हमें भगवान के पास जाना है। भगवान के अंदर अगर ये दोनों एंट्रीज ऐड हो रखी हैं तो आपको इंसान के अंदर भी क्या करनी पड़ेंगी, ऐड करनी पड़ेंगी। डिविडेंड और इंटरेस्ट कितना हो गया बच्चे आपका, ये कितना हो गया, ये 700, ठीक है सर। उसके बाद as per standing instruction of bank had paid bills of rupees 2000, ठीक है, बैंक ने क्या कर दिया, बिल्स पे कर दिए, कितने के हमारे, 2000 के बिल्स पेड, कितने के कर दिए हमारे, 2000 के, ओ सॉरी। तो कैश बुक पासबुक से लेस हो गया पर कैश बुक से लेस नहीं हुआ। तो मैंने क्या बोला था अभी, जैसा पासबुक में हो रखा है वैसा ही कैश बुक में करो, तो मतलब 2000 को भी लेस कर दो, यहाँ से लेस, तो ये आपका क्या आएगा, बैलेंस एज पर पासबुक। आइए जी, 25450 प्लस 700 माइनस 2000, क्या आ गया, 24150। भाई देखो जितना ज़्यादा यहाँ से प्रैक्टिस करके जाओगे एमसीक्यू की, वहाँ पे उतनी इजीनेस आएगी, और Accounts का पेपर बहुत इजी आता है, तो ज़्यादा मार्क्स स्कोर कर सकते हो, ठीक है। Accounts को आप इग्नोर मत करो, बहुत इंपॉर्टेंट है ये आपकी Accounts, ठीक है जी। Bank balance as per cash book 25450। A comparison of passbook and cash book revealed the following. Bank charges was not entered in cash book. Check amounting rupees 250 has been dishonored with but not recorded in cash book. ठीक है जी। अब स्टार्टिंग पॉइंट क्या है, balance as per cash book 25450।
ठीक है जी, प्लस माइनस कह रहा है bank charges 200 was not entered in cash book. Bank charges cash passbook से क्या हुए होंगे, लेस हुए होंगे, तो पासबुक से भी क्या, सॉरी कैश बुक से भी क्या करेंगे, लेस करेंगे। Bank charges plus minus, minus होगा 200। Cheque amounting rupees 250 has been dishonoured, ठीक है, but not recorded in cash book. तब एक चेक था 250 का जो कि पासबुक से लेस हो गया। क्यों लेस हो गया? क्योंकि वो डिसऑनर हो गया। क्या हो गया? वो डिसऑनर हो गया, इसलिए पासबुक से लेस हो गया, पर कैश बुक में इसकी कोई रिकॉर्डिंग नहीं करी, तो कैश बुक से भी क्या करना पड़ेगा, इसको लेस करना पड़ेगा। Cheque dishonour, sir cash book से क्यों लेस कर रहे हो? बिकॉज स्टार्टिंग पॉइंट क्या है आपका, that is starting point cash book है दोस्त आपका, that is called to, sorry minus करना पड़ेगा, माइनस में, और ये भी, तो पासबुक से लेस हो गया, कैश बुक से भी लेस करो, 25450 माइनस 250 आ गया 20। ठीक है जी, तो ये चीज़ हो गई आपकी। पर चलिए जी नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं। 23 क्वेश्चन, 23 question. On 31st March bank balance, bank balance as per cash book 10,000. A comparison of passbook and cash book revealed the following. Balance as per cash book. Check deposit 10,000, out of these check bank had credited only 2500. अब बैलेंस एज पर क्या है हमारे पास, कैश बुक। तो हमने कैश बुक में ऐड करा 10,000 के चेक, पर पासबुक में कितने ऐड हुए, सिर्फ 2500। तो प्रॉब्लम किससे आ गई, प्रॉब्लम आ गई 7500 के चेक जो कैश बुक में ऐड है पर पासबुक में ऐड नहीं है। और स्टार्टिंग पॉइंट क्या है हमारा, कैश बुक। चेंजेस किसके अंदर करने हैं, कैश बुक। और 7500 कैश बुक में तो ऐड है पर पासबुक में ऐड नहीं, क्योंकि वो पासबुक में ऐड नहीं है तो हम क्या करेंगे, उसको लेस कर देंगे। Cheque deposited but not cleared कितना हो गया 7500। ठीक है जी, ठीक है सर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
ठीक है जी। <clears throat> नेक्स्ट आ जाओ। Bank charges 50 was not entered in cash book. हमारे पास बैंक चार्जेस थे कितने के बेटा, 50 रुपीज के, तो पासबुक से तो लेस हो गया। बैंक चार्जेस पहले कहाँ रिकॉर्ड होते हैं, पासबुक में, पासबुक से तो लेस हो गया, पर कैश बुक से लेस नहीं हुआ। तो क्या कैश बुक से लेस करना चाहिए? हाँ जी सर, बैंक चार्जेस को पास कैश बुक से भी लेस करो, कितना, 50। आइए जी सर, तो <coughs> 10,000 माइनस 7500 माइनस या 2450, क्या हो गया, 2450। ठीक है सर। अब आइए जी, bank balance as per cash book 10,000, हमने कंपेयर करा, ठीक है जी। 590 was wrongly debited by bank, bank ने डेबिट करा, रॉन्गली डेबिटेड बाय बैंक, तो बैंक ने क्या करा, माइनस करा। एरर इन पासबुक है, क्या ये एरर इन पासबुक? अगर आप मुझसे पूछोगे एरर इन पासबुक सर क्या होता है, मैं बोलूंगा टाइमिंग डिफरेंस होता है। क्या होता है बेटा, टाइम, टाइमिंग डिफरेंस, ठीक है। और अब गलती से बैंक ने लेस कर दिया, और स्टार्टिंग पॉइंट क्या है बेटा, balance as per cash book, starting point है balance as per cash book, कितना, 10,000। 590 रॉन्गली, रॉन्गली क्या हो गया, डेबिट हो गया, कहाँ से, बैंक से। तो कैश बुक से भी क्या करना पड़ेगा, डेबिट करना पड़ेगा। एक्चुअल में मैं डेबिट नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ BRS में शो कर रहा हूँ बेटा, एक्चुअल में डेबिट नहीं करूंगा मैं अपनी कैश बुक से। क्यों? क्योंकि ये तो बैंक की गलती है, बैंक को रेक्टिफाई करना है। पर अभी फिलहाल हमें टैली करवाने के लिए हमें शो करना पड़ेगा एरर पासबुक। चलिए जी, transfer by bank to another account, transfer by bank to another account with no advice. Bank ने ट्रांसफर कर दिया हमारे दूसरे अकाउंट के अंदर, ठीक है, 2500। अब बैंक ने कर दिया तो भाई हमें भी करना पड़ेगा, ठीक है, ट्रांसफर कितना, 2500। अब ये चीज़ हो गई 10,000 माइनस पच्चीस फाइव नाइन, तो आ गया 6910, 6910। ठीक है सर, यहाँ तक समझ आता है सर। आइए जी हम आगे बढ़ते हैं। Cash book of N limited showed a debit balance of 6000, balance as per cash book 1000। हमने कंपेयर करा, cheque amounting rupees 250 has been dishonoured but not recorded in cash book. Again passbook से तो लेस हो गया, कहां से लेस हो गया, पासबुक से तो लेस हो गया, हमें भी क्या करना पड़ेगा, लेस करना पड़ेगा। तो चेक डिसऑनर पर कैश बुक से लेस नहीं हुआ, तो कैश बुक से भी क्या करो, उसको लेस करो। Total of credit side of bank column in cash book was अंडरकास्ट, ओके आओ जी आओ, ये वाला पॉइंट देखो आप ढंग से मेरे साथ। Total of credit side of bank column of cash book. आओ पहले मैं आपको, हमारे पास कैश बुक है, कैश बुक की receipt side that is called debit side, एक होगी हमारी पेमेंट साइड, क्या होगी बेटा एक हमारी payment side that is called credit side. हम किसकी बात कर रहे हैं? बैंक कॉलम की। ये या तो अंडरकास्ट हो सकता है या तो ओवरकास्ट हो सकता है। ये भी एज यूजुअल या तो अंडरकास्ट हो सकता है या तो ओवरकास्ट हो सकता है। दो रास्ते हैं, तो रट लो एक समझ लो, रास्ता आपने चुनना है, ठीक है। रटने वाला रास्ता इजी होता है बहुत ज़्यादा और बार बार भूल जाओगे उसके लॉजिक डेवलप नहीं होगा। समझने वाला रास्ता थोड़ा सा शुरू में टेक्निकल होता है कि आपको दिमाग लगाना पड़ता है, पर एक बार समझ आ गया तो आपको कभी कोई दिक्कत नहीं होगी, कुछ भी पॉइंट आएगा आप खुद से सॉल्व कर लोगे, ठीक है जी। तो आइए जी, अब यहाँ पे हमने बात करी अंडरकास्ट की और ओवरकास्ट की, अंडरकास्ट की और ओवरकास्ट की बात, ठीक है। रिसिप्ट साइड में अगर अंडरकास्ट हो गया, मतलब हमने रिसिप्ट साइड को कम शो कर दिया, तो ऑब्वियस ही बात है इसका बैलेंस पे क्या इफेक्ट पड़ेगा। मुझे बताओ कैश बुक के बैलेंस पे क्या इफेक्ट पड़ेगा? कैश बुक का बैलेंस जो हो जाएगा वो डाउन हो जाएगा। अगर रिसिप्ट साइड को कम दिखाओगे, कैश बुक की रिसिप्ट साइड कम दिखाओगे तो बैलेंस क्या आएगा? कम आएगा। रिसिप्ट साइड को ज़्यादा दिखाओगे तो बैलेंस क्या आएगा आपके पास? ज़्यादा आएगा। और पेमेंट साइड को कम दिखाओगे तो बैलेंस क्या आएगा? ज़्यादा आएगा। और पेमेंट साइड को अगर आप ज़्यादा दिखा दो गलती से तो पेमेंट ज़्यादा दिखाइए तो बैलेंस क्या हो जाएगा? बैंक बैलेंस हमारा कम हो जाएगा as per cash book, as per cash book. I think ये चारों पॉइंट्स क्लियर है पहले तो। फिर सुनो, रिसिप्ट साइड अगर अंडर कास्ट है, रिसिप्ट साइड अगर अंडर कास्ट है तो मतलब रिसिप्ट साइड कम शो करा हमने, ठीक है, तो बैलेंस क्या आएगा? कम। रिसिप्ट साइड ओवर है तो बैलेंस आएगा ज़्यादा। पेमेंट साइड अंडर है तो बैलेंस आएगा ज़्यादा। पेमेंट साइड ओवर है तो बैलेंस आएगा कम, ठीक है सर। उसके बाद इन्होंने क्या बोला आपको, उसके बाद ये बोलते हैं आपसे that is, अब अगर आप कैश बुक से पासबुक की तरफ जा रहे हो, मतलब स्टार्टिंग पॉइंट कैश बुक है और आपको कहाँ मैच कराना है? पासबुक। तो बेसिकली ये क्या एरर इन कैश बुक, क्या ये एरर इन कैश बुक, जो कि क्या होता है परमानेंट डिफरेंस। हमें कैश बुक को टेक्निकली रेक्टिफाई करना है। अगर बैलेंस गलती से कम आ रहा है तो रेक्टिफाई करने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसको ऐड करना। यहाँ पे बैलेंस ज़्यादा आ रहा है तो क्या करना पड़ेगा, कम करना पड़ेगा, as usual, as simple as that. यहाँ बैलेंस क्या आ रहा है, पेमेंट साइड अंडर कास्ट में बैलेंस क्या आएगा आपका ज़्यादा, तो ठीक करने के लिए बैलेंस कम करना पड़ेगा। यहाँ बैलेंस क्या आ रहा है आपका, कम आ रहा है, तो ठीक करने के लिए करना पड़ेगा ऐड।
ठीक है, अगर यही रिवर्स पासबुक से कैश बुक की तरफ जा रहे हो, ठीक है, तो रिवर्स, ये माइनस, ये प्लस, ये प्लस, ये है सिंपल। कोई दिक्कत जी नहीं जी, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए जी डन, आप इसको जल्दी से लिखो आप। चलिए जी, आई होप आप सबने लिख लिया होगा। चलिए जी हम आगे बढ़ते। अब इन्होंने क्या बोला, टोटल ऑफ क्रेडिट साइड मतलब पेमेंट साइड, क्रेडिट साइड का मतलब क्या होता है बेटा, payment side of bank column in cash book was undercast. तो आपने पेमेंट साइड को कम दिखाया तो बैलेंस क्या आ रहा होगा, बैलेंस ज़्यादा आ रहा होगा गलती से। तो ठीक करने के लिए क्या करना, that is called undercasting of payment side. कितना है, thousand five two five two आपको, ठीक है सर। चलिए जी क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स पर आ जाओ बेटा आप। Balance as per cash book उन्नीस सौ, cash deposit in the bank hundred, entered in cash book as nine. चलो जी, एरर इन कैश बुक, हमने डिपॉजिट करे हंड्रेड, तो पासबुक में कितना ऐड हुआ हंड्रेड, पर कैश बुक में कितना ऐड हो गया, ठीक, तो कैश बुक में कम ऐड हुआ, और स्टार्टिंग पॉइंट क्या है कैश बुक, दस रुपये और ऐड करने, यहीं पे कर रहा हूँ, और ऐड करने, ठीक है sir. Transfer to saving account not entered in cash book, saving account मतलब पर्सनल अकाउंट, मतलब क्या हो गया ड्राइंग्स, ठीक है। हमने बैंक मतलब बिजनेस के अकाउंट से पैसा डाल के कहाँ निकाल डाल दिया, सेविंग अकाउंट में पंद्रह सौ रुपये। ये not entered in cash book, cash book में एंटर्ड नहीं हुआ तो कैश बुक में लेस करना पड़ेगा, इस चीज को लेस कर दो। बैंक चार्जेस लेस कर दो, स्टैंडिंग ऑर्डर पेमेंट क्या कर दो, लेस कर दो, ठीक है जी। ये चीज ऐड हो गई उन्नीस सौ दस माइनस पंद्रह सौ माइनस बीस माइनस पचास, <coughs> 340, 50 नहीं है 30, 360, ठीक है जी। तो ये चीज़ थी। आइए जी आगे बढ़ते हैं। On thirty first December balance as per passbook rupees fifty thousand nine hundred. Comparison of passbook and cash book revealed the following. अब क्या है भाई, अब उल्टा हो गया, अब इस क्वेश्चन से उल्टा हो गया। बैलेंस एज पर पासबुक कितना है बेटा, 5900। कितना है बेटा, 5900। ठीक है सर। कह रहा cheque deposit 1000 was not credited in the passbook. Okay, अब देखो चेक डिपॉजिट करा, कैश बुक में ऐड हो गया पर पासबुक में ऐड नहीं हुआ। अब मैं रेक्टिफाई किसको कर रहा हूँ, पासबुक को कर रहा हूँ। मैं चेंजेस किसके अंदर कर रहा हूँ, पासबुक में। अगर क्योंकि कैश बुक में ऐड हो गया तो पासबुक में भी ये करना चाहिए, हमें ऐड करना चाहिए। कितना ऐड करना चाहिए? Out of the cheque 10,000 issued, only cheque amounting rupees 7500 were presented for payment. वही बात, हमने चेक कितने इशू करे, 10,000 के, ठीक है। कैश बुक से कितना लेस हो गया, 10,000, पर पासबुक में कितना लेस हुआ, सिर्फ 7500। इसका मतलब पासबुक में 2500 लेस नहीं हुआ जो कि कैश बुक में हो चुका है। और हम रेक्टिफाई किसको कर रहे हैं, पासबुक को। तो 2500 क्या करो यहाँ से, क्या सर अब चेक कर लेते हैं, 50,900 प्लस 1000 माइनस पच्चीस आ गया 49। और ये क्रेडिट बैलेंस का मतलब पॉजिटिव बैलेंस होता है, अगर ये डेबिट बैलेंस होता तो माइनस बैलेंस। चलिए जी, bank balance as per passbook 5090, passbook का पॉजिटिव बैलेंस कितना है, 50। Bank had directly collected dividend and interest. अब पासबुक में तो ऐड हो गया पर कैश बुक में ऐड नहीं हुआ। अब क्योंकि कैश बुक में ऐड नहीं हुआ ये डिविडेंड और इंटरेस्ट, तो हमें यहाँ से क्या करना पड़ेगा, इसको लेस करना, क्या करना पड़ेगा, लेस। अब उल्टा सोच लो, as per standing instruction bank had paid bill of 400, bank passbook से लेस हो गया पर कैश बुक से लेस नहीं हुआ, कैश बुक से लेस नहीं हुआ तो इसलिए हमें यहाँ से भी क्या करना पड़ेगा, तो Bank balance as per passbook, bank balance as per passbook कितना है? Seven six three five zero, seven six, seven six three five zero. Bank charges six hundred was not entered in cash book. ठीक है जी, तो कोई दिक्कत नहीं है, वापस ऐड बैक कर दो। Cheque amounting seven fifty has been dishonoured. Dishonoured का मतलब पासबुक से लेस हो गया, पर कहाँ से लेस नहीं हुआ? कैश बुक से लेस नहीं। अब क्योंकि कैश बुक से लेस नहीं हुआ तो पासबुक में रिवर्स कर दो, रिवर्स का मतलब वापस ऐड आ गया seven six three. On thirty first March bank balance as per passbook twenty thousand. A comparison of passbook and cash book revealed the following. ठीक है, balance as per passbook, cheque deposited twenty thousand and out of this, ठीक है, आउट ऑफ दिस, ठीक है, क्रेडिट कितना हुआ? दैट इज फाइव थाउजेंड। इसका मतलब प्रॉब्लम किस, पंद्रह हजार के चेक कैश बुक में ऐड हो गए पर पासबुक में ऐड नहीं हुए, और पासबुक को हम चेंज कर रहे हैं। यहाँ पे क्या करेंगे, cheque deposit but not cleared. अगर बच्चा समझदार है तो उसको ये वाली बात पता होगी। अब यही वाली ट्रीट, यही वाली ट्रांजैक्शन जब हम करते हैं किसके अंदर, कैश बुक से पासबुक में, तो लेस होती है। Bank charges hundred was not entered in cash book, cash book में एंटर नहीं करें तो कोई दिक्कत नहीं है, वापस ऐड बैक कर दो। हाँ, हंड्रेड फाइव। आइए जी नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। Bank balance as per passbook forty thousand. A comparison of passbook and cash book revealed the following. क्या हो गया आपका बैलेंस एज पर पासबुक, और पासबुक का क्रेडिट बैलेंस मतलब पॉजिटिव बैलेंस चालीस हजार। Two three six zero was wrongly debited by bank, wrongly debited by bank, debit करा बैंक ने तो बैंक ने मतलब माइनस कर दिया, पर क्योंकि कैश बुक से तो माइनस होगा नहीं तो वापस पासबुक में क्या करेंगे, इसको एड बैक करेंगे। Transfer by bank to another account with no advice, तो पासबुक से तो लेस हो गया पर कैश बुक से लेस नहीं हुआ। अब क्योंकि कैश बुक से लेस नहीं हुआ तो वापस ऐड कर जाएगा फिफ्टी टू थ्री सिक्स।
The passbook of N Limited showed a credit balance of 9000. A comparison of passbook and cash book revealed the following. Checks amounting rupees 375 has been dishonored but not recorded in cash book. Checks amounting rupees 375 has been dishonored, ठीक है, but not recorded in cash book. आप समझना ये चीज, ठीक है। पासबुक का हमारे पास क्रेडिट बैलेंस है, मतलब पॉजिटिव बैलेंस है, ठीक है। वो कह रहे हैं चेक 375 के चेक है जो कि डिसऑनर हो गए, डिसऑनर हो गए मतलब पासबुक से लेस हो गए, पर कैश बुक से लेस नहीं हुए। अब क्योंकि कैश बुक से लेस नहीं हुए तो वापस ऐड कर दो 70। Total of credit column of cash was undercast by 712.5। Credit column of cash, credit column का मतलब क्या हो गया, पेमेंट साइड। कैश बुक की पेमेंट साइड जो है, पेमेंट साइड जो है कम है, अंडरकास्ट है, तो पेमेंट कम दिखाई तो बैलेंस ज़्यादा आ रहा होगा कैश। अब फिलहाल के लिए कैश बुक में कोई चेंजेस नहीं कर रहे हैं हम, फिलहाल के लिए सारे चेंजेस कहाँ हो रहे हैं, पासबुक में। अगर कैश बुक का बैलेंस बढ़ गया तो पासबुक के बैलेंस को भी इंक्रीज करना पड़ेगा सेवन वन, तो nine thousand plus three seventy five plus seven one two five, ये आ जाएगा one zero zero eight seven point five. चलिए जी, चलिए जी, नेक्स्ट आगे आ जाइए। Balance as per passbook, balance as per passbook कितना है बेटा आपके पास, credit balance 1520, cash deposit in bank rupees hundred, entered in cash book as 72। Cash book में कम रिकॉर्ड करा, कितने से कम रिकॉर्ड करा आपका 28, तो कैश बुक में 28 रुपीज से कम एंट्री पास करी, तो पासबुक से भी क्या करना पड़ेगा, इसको माइनस करना पड़ेगा। फिर समझो कैश बुक में पासबुक में ऐड हो गया 100, पर कैश बुक में कितना ऐड हुआ 72, और कैश बुक को अभी हम छेड़ नहीं सकते, हम सिर्फ चेंजेस ला रहे हैं किसमें, पासबुक में, बिकॉज स्टार्टिंग पॉइंट क्या है हमारा पासबुक। तो 28 रुपीज पासबुक में ज़्यादा है इसलिए माइनस करने पड़ेंगे। Transfer to saving account not entered in cash book, तो इसका मतलब पासबुक से तो लेस हो गया पर कैश बुक से लेस नहीं हुआ, क्योंकि कैश बुक से लेस नहीं हुआ तो वापस एड बैक कर दो पासबुक के अंदर भी 1520 माइनस ट्वेंटी एट प्लस बारह सौ टू सिक्स, ओहो अच्छा। Bank charges not recorded in cash book, bank charges not recorded in cash book, तो मतलब पासबुक से तो लेस हो गया पर कैश बुक से लेस नहीं हुआ। अब कैश बुक से लेस नहीं हुआ, ठीक है, तो क्या करेंगे, दैट इज आपका पासबुक में वापस ऐड स्टैंडिंग ऑर्डर पेमेंट, मतलब स्टैंडिंग ऑर्डर का मतलब क्या होता है, हमने बैंक को बोल रखा है हमारा इंश्योरेंस प्रीमियम पे कर दो या हमारी कोई इंस्टॉलमेंट पे कर दो, बैंक ने हमारे बिहाफ पे पे कर दी, तो पासबुक से लेस हो गया पर कैश बुक से लेस नहीं हुआ, तो वापस पासबुक में कर दो two seven three two, two seven three. हाँ आइए जी थर्टी फोर, अब आ गए ओवरड्राफ्ट, अब आ जाओ ओवरड्राफ्ट जी, ओवरड्राफ्ट। चलिए जी हम स्टार्ट करते हैं जल्दी से। Cheque deposit on thirty first December, overdraft as per cash book सोलह हज़ार दो सौ, OD as per cash book plus सोलह हज़ार। A comparison of passbook and cash book revealed the following. Check deposited for 700 was not credited in the passbook. क्या चेक डिपॉजिट कर दिए हमने 700 के, बट क्रेडिट नहीं हुए। कहाँ पे क्रेडिट नहीं हुए? पासबुक, ध्यान देना, ठीक है। तो यहाँ पे स्टार्टिंग पॉइंट के कैश बुक, ठीक है। तब क्योंकि पासबुक में ऐड नहीं हुआ तो कैश बुक से भी क्या करना पड़ेगा, लेस करना पड़ेगा, माइनस करेंगे cheque deposited but not cleared. Out of the check 900 issued only, check amounting rupees 825 were presented for payment. ठीक है, 900 के चेक थे हमने इशू करे, उसमें से 825 की पेमेंट हो गई, तो किसकी पेमेंट नहीं हुई, 75। ओवरड्राफ्ट है, cheque issued but not presented, क्या होते हैं, ऐड होते हैं। क्या होते हैं ये, ऐड होते हैं। कितने से, 75 से। चलो अब देखो बेटा, ये हालांकि ये तो माइनस है, पर माइनस और माइनस आपस में प्लस होगा। खाली अगर एक ट्रांजैक्शन होता और आपसे पूछते प्लस होगा या माइनस होगा, तो ओवरड्राफ्ट के अंदर ये प्लस होगा और ये क्या होगा, माइनस बोलेंगे इसको। सोलह हज़ार दो सौ प्लस सात सौ माइनस सेवेंटी फाइव, क्या आ गया, one six, one six eight two five. Overdraft as per passbook one six eight. Next आ जाइए, नेक्स्ट आइए बेटा। On thirtieth September overdraft as per cash book is eighty one thousand. Overdraft as per cash book कितना है बेटा, एटी वन थाउजेंड। अब ये हो गया आपका प्लस Bank had directly collected dividend of other companies 4375. Bank had directly collected dividend of other companies 4375 and interest 3000. Interest 3000. तो बैंक ने हमारे बिहाफ पर हमारा डिविडेंड कलेक्ट करा और इंटरेस्ट कलेक्ट, पासबुक में ऐड हो गया, तो टेक्निकली कैश बुक में भी क्या करना है, ऐड करना है दोनों को। 7375 मैं दोनों को ऐड करके, as per standing instruction bank ने 6135 की पेमेंट्स करी, तो पासबुक से लेस हो गया तो कैश बुक से भी लेस करो 6135। ठीक है sir. Cheque deposited for 22325 324 22324 was not credited in the passbook with the help of our information. आपको बैलेंस एज पर पासबुक नहीं, cheque deposit but not credited in the passbook. और चेंजेस किसके अंदर कर रहे हैं हम, कैश बुक। तो कैश बुक में तो ऐड हो गया पर पासबुक में ऐड नहीं हुआ, क्योंकि पासबुक में ऐड नहीं हुआ तो वापस 81,000 प्लस 6135 प्लस 224 735। ठीक है जी, आंसर आ गया 102084, 102084। हाँ जी, क्वेश्चन नंबर 36 आ जाओ बेटा आप सब। Overdraft as per cash book was 30,000। ठीक है जी, credit side of bank column of cash book was undercast by 100। चलिए जी, पहले हमारे पास क्या है, overdraft as per cash book plus minus, minus में आएगा 30,000। Credit side of bank column of cash book, अब क्रेडिट साइड मतलब पेमेंट साइड, पेमेंट जो है हमने कम शो करी है, जब पेमेंट कम शो करते हैं तो बैलेंस क्या आता है हमारा, ज़्यादा आता है। गलती से बैलेंस हमारा 100 रुपये से ज़्यादा आ रहा है, अब ठीक करने के लिए उसको भी कैश बुक से पासबुक की तरफ जा रहे हैं तो बैलेंस ज़्यादा आ रहा है तो माइनस करना पड़ेगा। ठीक है, टेक्निकली सिर्फ ये वाला पॉइंट होता है और पूछते कि ऐड होगा लेस, तो आप बोलोगे ऐड होगा ये। ठीक है, फिलहाल के लिए यहाँ पर आ जाओ। Interest on bank loan 2000 and bank charges 575 were not recorded in cash book. तो कैश बुक में भी रिकॉर्ड करो भाई, माइनस करना पड़ेगा 2000 एंड 575। ठीक है, पासबुक से लेस हो गया, कैश बुक से भी लेस करो। हालांकि सब लेस हो रहा है पर आपस में क्या होंगे, ये ऐड होंगे, वो नेगेटिव बैलेंस है। 100 ये हो गया three two three two six seven five. चलिए जी ठीक है, अब आ जाओ जी overdraft as per passbook, next आ गया ओवरड्राफ्ट एज पर पासबुक। आइए जी, ओवरड्राफ्ट एज पर पासबुक दे रखा है one nine plus minus overdraft one nine four four zero, cheque deposit but not credited in passbook. सुनो, दैट इज चेक डिपॉजिट मतलब कैश बुक में ऐड हो गया पर पासबुक में ऐड नहीं हुआ। कहां पे ऐड नहीं हुआ? पासबुक में ऐड नहीं हुआ। अब क्योंकि पासबुक में ऐड नहीं हुआ, पासबुक में भी ऐड करो, और ये आपस में क्या होंगे? Minus. Cheque of rupees one zero eight zero issued only issued only cheques amounting rupees nine ninety were presented for payment. तो डिफरेंस कितना आ गया? One zero eight zero minus nine ninety. तो प्रॉब्लम किससे है? नाइन नाइन मतलब नाइन्टी रुपीज। एक हजार अस्सी के चेक इशू करे तो कैश बुक से लेस कितने हुए? एक हजार अस्सी, पर पासबुक से कितने लेस हुए? नाइन नाइन्टी। तो पासबुक से और कितने लेस करने पड़ेंगे? बस one nine four four zero plus ninety minus eight forty, तो वन एट सिक्स नाइन। चलिए जी नेक्स्ट आ जाओ आप thirty eight. On thirtieth September, on thirtieth September overdraft as per passbook plus minus three two four, ठीक है, ये दे रखा है। Bank had directly collected dividend of one seven five zero, passbook में ऐड हो गया पर कैश बुक में ऐड नहीं हुआ, और ओवरड्राफ्ट क्या है? As per passbook one seven five zero. Interest बारह सौ, बैंक ने हमें इंटरेस्ट भी दिया, ये भी क्या करोगे आप? That is sorry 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 minus करेंगे हम one seven five zero one twenty four. तो पासबुक में तो ऐड हो गया पर कैश बुक में ऐड नहीं हुआ, इसलिए लेस करना पड़ेगा। बैंक ने हमारे बिहाफ पे कोई बिल्स पे कर दिए, ठीक है, पासबुक से लेस हो गया, कैश बुक से लेस नहीं हुआ, तो कैश बुक से क्योंकि लेस नहीं हुआ इसलिए वापस क्या करेंगे? Add back. Cheque deposited for eight nine two nine point six zero was not credited in the passbook. Cheque deposited for eight nine two nine point six zero, ठीक है, तो इसका मतलब क्या हो गया? कैश बुक में ऐड हो गया पर पासबुक में ऐड नहीं हुआ, तो पासबुक में भी ऐड करो एट नाइन, चलिए जी three two four double zero plus one seven five zero plus twelve hundred minus four five four eight nine nine point, तो ये आंसर आ गया two three nine six six point four.
चलिए जी, overdraft as per cash book three thousand, ठीक है जी, दस thousand draft पर passbook. Credit side of bank column of cash book was undercast. Credit side undercast है, इसका मतलब क्या हो गया आपका, तो बैलेंस है कैश बुक का बैलेंस ज़्यादा आ रहा होगा, तो कैश बुक का बैलेंस ज़्यादा आ रहा है कितने से, 200 से, पासबुक के बैलेंस को इंक्रीज करना पड़ेगा 200। Interest on bank loan and bank charges was not recorded in cash book. Cash book में रिकॉर्ड नहीं करा, अब कैश बुक में रिकॉर्ड नहीं करा तो फिर पासबुक से तो लेस हो चुका है, तो पासबुक में भी ये करो वापस एड बैक कर दो, thousand one one five zero, three thousand minus ये आ गया आपका, अ, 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 हो गया माइनस थाउजेंड फाइव फोर, हाँ आ गया ठीक, five four six five zero overdraft as per cash book. आइए जी fortieth question. On thirty first March the passbook showed a credit balance of इतना, on comparison of passbook revealed the following. बेटा ये तो हो जाएगा, अब ये मैं थोड़ा थोड़ा होमवर्क दे रहा हूँ, आप देख लेना एक बार, सिंपल सिंपल है। पासबुक का क्रेडिट बैलेंस मतलब क्या हो गया, पॉजिटिव बैलेंस है, ठीक है जी, तो ये हो गया। अच्छा, अरे ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन आया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत मैं इसका वेट कर रहा था। In balance sheet bank balance as per क्या आता है, पर कह रहे बैलेंस शीट में कौन सा बैलेंस आता है। तीन टाइप के बैलेंस होते हैं बेटा हमारे पास, balance as per cash book, balance as per adjusted cash book और बैलेंस एज पर पासबुक। तो कहते हैं ना ही balance as per cash book आना चाहिए, ना ही बैलेंस एज पर पासबुक। तो जो करेक्ट बैलेंस होता है balance as per adjusted cash book, balance as per adjusted cash book, ठीक है, जिसके अंदर से हमने क्या करे, परमानेंट डिफरेंस सारे ठीक कर दिए। तो जो बैलेंस शीट में आता है ना ही कैश बुक का बैलेंस ना ही पासबुक का बैलेंस, क्या आता है, balance as per adjusted cash book, ठीक है sir. Which of the following will require adjustment in cash book. भाई कैश बुक में कौन सी एडजस्टमेंट आती है आपकी, कैश बुक के अंदर जो एडजस्टमेंट आती है वो कौन सी आती है आपकी, permanent difference. Cheque deposit but not cleared, ठीक है, ये टाइमिंग डिफरेंस, ये नहीं आएगा। Cheque issued but not presented, timing difference है, आएगा। Under casting of debit side of bank column of cash book, ये आएगा, मतलब error in cash book, error in cash book, cash book में गलती हुई, अगर कैश बुक में कोई गलती हुई है तो रेक्टिफिकेशन कहाँ चाहिए, कैश बुक में या पासबुक में, कैश बुक में, ये चीज है। तो error in cash book is a permanent difference.
Which of the following require adjustment in cash book balance? Error in cash book, error in passbook, ठीक है, एरर इन कैश बुक मैं ऊपर बोल रहा था अभी बार बार आपको। Which of the following will not require adjustment in cash book? Error in passbook, yes. अच्छा, ओहो, cheque issued but not presented कहाँ आता है? BRS। ये क्या है? टाइमिंग डिफरेंस, ये भी टाइमिंग डिफरेंस और ये भी क्या है? टाइमिंग डिफरेंस। तो क्या हो गया? All of the above. Bank balance as per cash book 1050। Bank charges not recorded in cash book was 180। 750 was directly paid by customer in the bank was not recorded in the cash book. चलो जी, अब ये क्या बोल रहे हैं आपसे, एक minute, balance as per cash book दे रखा है कितना? 1050। Bank charges not recorded in cash book was 180। 750 was directly paid by customer into bank was not recorded in cash book. Debited side, debit side sorry, of cash book was undercast by 100. Check deposit 700 was not credited in the passbook. Out of the check 900 issued but not presented for payment. If BRS is prepared after adjusting adjustment of cash book, balance as per adjustment cash book should be and balance as per passbook. Okay, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया, ठीक है जी। अब मैं करके दिखाता हूँ क्वेश्चन नंबर 45। पहले आपको क्या बनाना है? एडजस्टेड कैश बुक, ठीक है। Balance as per adjusted cash book, debit balance है टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, तो bank charges not recorded in cash book, ये परमानेंट डिफरेंस। कौन सा डिफरेंस है बेटा? ये परमानेंट डिफरेंस। बैंक चार्जेस यहाँ आएंगे बाय चार्जेस, कितना है बेटा बैंक चार्जेस आपका? 180। Amount directly paid by customer, ये भी क्या है आपका? Permanent difference. Amount directly paid by customer 750 to आपका डेटर कितना हो गया? 750। Debit side of cash book was undercast by 100, कह रहे हैं debit side of cash book was undercast by 100, error in cash book है क्या? Error in, error in cash book. Error in cash book हमेशा क्या होता है? परमानेंट डिफरेंस। अगर डेबिट साइड कम शो करिए 100 रुपीज से, डेबिट साइड में यहाँ पे कहेंगे टू अंडरकास्टिंग, जैसे चलो अब ये दोनों जो हैं, ये दोनों जो हैं, ये दोनों क्या हैं आपके timing difference, cheque deposit and cheque issued but not presented. अब सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम बैलेंस निकालेंगे। ये जो बैलेंस होगा, बैलेंस एडजस्टेड कैश बुक का बैलेंस, ये आएगा balance sheet, point to be note. ठीक है जी। अब 1050 मेरा बैलेंस था, उसके अंदर जो मेरे परमानेंट डिफरेंस थे, परमानेंट डिफरेंस थे वो मैंने ठीक करे। ठीक है, उसके बाद मेरा आया ये 1720, इसके बाद मैं बनाऊंगा BRS। प्रैक्टिकल लाइफ में यही होता है कि balance as per adjusted cash book कितना है बेटा, 1720, 1720। अब दो डिफरेंस क्या है आपके, 700 के और 900 के। Cheque deposit but not cleared क्या होता है, minus cheque deposit but not cleared कितना है, 700। उसके बाद क्या बोला, cheque issued but not presented क्या होता है दोस्तों, ऐड चेक क्या हो गया, 9। क्या आ गया आपका क्या, 192, बैलेंस एज पर पासबुक 192। अब देखो यहाँ पर आ गया ये 1720 और ये आ गया यहाँ पे 19 आ गया। ठीक है, 1720 कैश बुक का बैलेंस और पासबुक का बैलेंस 19, सॉरी पासबुक का 192। आई जी बात समझ? हाँ जी सर, ठीक है जी। चलिए जी, last, bank collected dividend 25,000 on behalf of customer which was not recorded in cash book. In respect of above given transaction, which of the following treatment is correct for preparation of BRS? If BR is prepared without adjusting cash book, the balance as per cash book is the starting point. 25,000 will be deducted. क्या होगा वो, ऐड होगा। बैंक ने कलेक्ट करा हमारा डिविडेंड और कैश बुक स्टार्टिंग पॉइंट है, तो क्या होगा, ये ऐड होगा। If BRS is prepared with adjusting cash book, 25,000 will be debited in, yes, debit का मतलब प्लस होता है, कैश बुक में डेबिट का मतलब plus, yes. If BRS prepared without cash book, then balance as per cash book is a starting point, 25,000 will be added, this plus this. ठीक है जी, और आंसर क्या आएगा आपका ये, that is second and third.
फिर बोल रहा हूँ डिविडेंड कलेक्टेड बाय बैंक, ठीक है, तो ये क्या हुआ, पासबुक में ऐड हो गया, और ये क्या है आपका परमानेंट डिफरेंस, ठीक है। अगर आप, अगर आप एडजस्टेड कैश बुक नहीं बना रहे तो BRS के अंदर ये क्या होगा, ऐड होगा, प्रोवाइडेड स्टार्टिंग पॉइंट क्या हो रहा है कैश बुक का। और अगर, और अगर ये क्या है, दैट इज आपका एडजस्टेड कैश बुक है, तो एडजस्टेड कैश बुक के डेबिट साइड में आएगा, मतलब प्लस वाली साइड में आएगा, ठीक है। तो ये चीज़ होगी। ऑल वेल, हाँ जी जी, बस यही थे आपके, डन जी, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर आपको मोर और लेस आपके जो भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज थे BRS के वो डिस्कस करें आपसे, ठीक है। अगर आपको किसी BRS क्लिप एमसीक्यू में दिक्कत है तो आप मुझे बता देना, मैं आपको उसका आंसर कर दूंगा, ठीक है जी। बाकी हम नेक्स्ट क्लास में बेटा मिलेंगे, मैं कोशिश करूंगा नेक्स्ट क्लास में आपको लाइव आके आपको मैं रिवीजन कराऊं, ठीक है जी। कुछ सर्टेन इश्यूज चल रहे हैं मेरी फैमिली में तो मैं आ नहीं पा रहा हूँ लाइव, ठीक है जी, तो वरना मैं बहुत, तो मेरा भी मन है लाइव आने का आपके साथ, ठीक है जी। चलिए जी, मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में, कंटिन्यू करते हैं। थैंक यू वेरी मच बेटा।